आजकल अगर आपसे कोई पूछता है कि आप क्या करते हैं तो पता है क्यों? इसलिए कि आपको कितनी इज्जत देनी है। अगर आप किसी बड़े पद पे हैं, बड़े पोस्ट पर हैं, बहुत अच्छा कमाते हैं, तो आपको ज़्यादा सम्मान मिलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे एवरेज हैं तो फिर आपको ऐसे एवरेज इज्जत मिलेगी। ये हकीकत है, समझ रहे हो कि नहीं? इसीलिए पूछा जाता है कि आप क्या करते हैं, उसी हिसाब से आपकी इज्जत होती है, बाकी और कुछ नहीं। आगे बढ़ते हैं आज की क्लास में। साथियों, आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या आप बता सकते हैं कि यदि x ratio three proportional fifteen फिर ratio नाइन है तो इसमें यक्स का मान क्या होगा अगर एक पद गायब हो जाए, जिसे बोलते हैं प्रथम समानुपाती। हम आज आपको इसको ट्रिक से बताएंगे, आप विद इन सेकेंड निकाल लेंगे। देखिए बहुत से बच्चों ने कमेंट भी कर दिया, बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसका आंसर होगा कितना पता है तुम्हें? पंद्रह तिया पैंतालीस, नौ से काटोगे पांच, इसका आंसर आएगा पांच। क्यों और कैसे, आइए बताते हैं आगे ट्रिक से। नेक्स्ट पेज पे देखिए क्या है, ये ट्रिक है। अगर इस तरीके के चार पद दिए गए हैं और आपको प्रथम समानुपाती ज्ञात करना है तो बी और सी यानी दूसरे तीसरे पद का गुणा करके चौथे से भाग कर देना है, बस ये सिंपल सा फंडा है, ठीक है। तो वो क्या था, इधर देखो x तीन पंद्रह नौ था ना, क्या था यक्स तीन पंद्रह और नौ, यही था। देखो इनका इनका गुणा करके इससे भाग कर देना है। भाई साहब ये ए वाला मान है, ये बी वाला, ये सी वाला, ये डी वाला, तो बी सी का गुणा कर देना है, यानी तीन गुणे पंद्रह और इससे भाग कर देना है किससे, आपके लास्ट वाले पद से। तो पंद्रह तिया पैंतालीस और नौ से काटोगे, या ऐसे भी आप कर लो, आ, तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, तीन पचे पंद्रह, पाँच आया। यहाँ पर मैंने ए लिखा है, आप यहाँ पे यक्स भी लिख सकते हैं या ए लिखिए कुछ भी, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लिखेंगे तो फिर यहाँ पे हम यक्स ही लिखेंगे, ए नहीं लिखेंगे। आया समझ में सभी को? किसी को कोई डाउट नहीं ना? आएगा समझ में, बहुत अच्छे समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप लिख लीजिए, लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़े, ठीक है, आइए अगला जवाब दीजिए। यदि P अनुपात बारह समानुपात चार फिर अनुपात चौबीस है तो P का मान क्या होगा? देखो अभी अभी फार्मूला बताया है, क्या पता है तुम्हें? पता है क्या बताया? कि दूसरे और तीसरे पद का गुणा करना है, यानी बारह का चार में गुणा करना है, चौथे पद से भाग कर देना है। तो बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस में चौबीस का भाग करोगे, चौबीस दूना अड़तालीस, मतलब दो आया, यानी आपका सी वाला सही है। है ना कितना आसान। वीडियो को पूरा एंड तक देखना, ये कोई शॉर्ट वीडियो रील नहीं है, बहुत मेहनत करके वीडियो बन रहा है। रात के तीन बज रहे हैं, रात के, दिन के नहीं, ठीक है। दिन में तीन बजते हैं तो पंद्रह बजता है हमारे फोन में। और ये वीडियो क्यों रिकॉर्ड हो रहा है नहीं जान पाओगे तुम, सुबह सुबह पाँच बजे देने के लिए, क्योंकि जब हम लेट में सोते हैं तो हम सारा काम करके सोते हैं।
अगला जवाब दीजिए तीसरा। कह रहा है कि यदि ए नाइन और सेवन सिक्सटी थ्री है तो ए का मान क्या होगा? बीच में अनुपात लगा है, यहाँ समानुपात लगा है। अभी अभी ट्रिक बताया, जस्ट बताया। क्या पता है तुम्हें? बहुत आसान है भाई साहब, दूसरे और तीसरे पद का गुणा कर दो और चौथे पद से कर दो भाग। आसान है ना? नौ सत्ते तिरसठ, सात का सात डिवाइड कर दो, वन अपान वन फाइनल में वन आएगा और आपका डी वाला सही। लिखिए छापिए, है ना कितना आसान। अगला देखिए, इसको आप खुद बताओगे, जल्दी कमेंट करिए फटाफट। बहुत अच्छा, वेरी गुड। एनीवन और कोई बताएगा? ठीक है, पांचवा बताइए। देख लिया, मजा आया? हाँ, पांचवा में बता दूं, देखो ए का मान निकालने के लिए दूसरा और तीसरा पद का गुणा करना है, चौथे पद का भाग करना है। बाबू कर लो फटाफट, ठीक है। दो चौका आठ, तेरह चौका बावन ना, बावन आएगा। बहुत अच्छा। अगर आप इसका नेक्स्ट पार्ट भी चाहते हैं और चाहते हैं कि हाँ ऐसे ही मजेदार वीडियो आपको मिले तो PVR study Allahabad चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और कमेंट में नेक्स्ट लिखें, यानी एक्स टी नेक्स्ट, और नीचे नंबर दिए गए उन पर संपर्क करें। और PVR study app download करके आप पूरा का पूरा क्लास अच्छे से मजेदार तरीके से पढ़ सकते हैं। एक एक दो दो घंटे की ये क्लासें भी होती हैं, ठीक है। ऐसे छोटा छोटा ही नहीं होता, क्लासें दो दो घंटे की होती हैं। तो आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ के पढ़ सकते हैं। और इन क्लास की नोटिफिकेशन अपडेट के लिए हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम पे PVR study सर्च करके। बस धन्यवाद, मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका इंतजार रहेगा जनाब।